हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल asmaths में। आज हम बात करेंगे क्लास टेंथ के Exercise 5.2 के क्वेश्चन नंबर 3 के बारे में। क्वेश्चन नंबर 3 क्या है दोस्तों, निम्नलिखित समांतर श्रेणियों में रिक्त पदों को ज्ञात करना, यानी ये जो बॉक्स दिए हुए हैं इनमें क्या वैल्यू आएंगी हमें ये, अ, फाइंड करना है, यानी इनका पता करना है कि इन बॉक्स के अंदर क्या वैल्यू आएंगी। तो आपको जैसा कि पता है कि जो 5.2 में जो क्वेश्चंस है एपी सीरीज़ के है, ठीक है। तो ये जो दी हुई है एपी सीरीज़ होना चाहिए। तो यहाँ एपी सीरीज़ के लिए जैसे कि आपको पता है फर्स्ट पद को यानी पहले पद को हम ए वन से डिनोट करते हैं, फिर सेकंड, अ, पद को यानी दूसरे पद को ए टू से डिनोट करते हैं और तीसरे पद को ए थ्री से डिनोट करते हैं। तो यहाँ पे गिवन है, ठीक है, या दिया है फ्रेंड्स, यहाँ क्या दिया हुआ है, फर्स्ट टर्म यानी पहला पद, पहला पद, पहला पद A one is equal to क्या दिया हुआ है, टू दिया हुआ है। और, और जब हम इसे काउंट करेंगे तो ये पहला पद हो गया, ये दूसरा पद हो गया, ये तीसरा पद। तो यहाँ तीसरा पद भी हमें दिया हुआ है। तीसरा पद क्या है, तीसरा पद A three is equal to twenty six है। जब हमें पहला पद दिया हुआ है और तीसरा पद दिया हुआ है तो हम दूसरा पद निकाल सकते हैं क्या? निकाल सकते हैं, बिल्कुल निकाल सकते हैं। कैसे? अब हम फार्मूला लगाएंगे एनवे पद वाला, जैसे A N is equal to N, A N is equal to A plus bracket में एन माइनस वन डी। ये वाला फार्मूला आपने पढ़े हुए हों तो ये वाला फार्मूला लगाएंगे, ठीक है, A N plus A N is equal to A plus N minus one वाला, ठीक है फ्रेंड। तो ये फार्मूला हम कहाँ लगाएंगे, तो यहाँ पे देखिए ए थ्री यानी तीसरा पद हम ज्ञात करते हैं, ठीक है। तो A three is equal to, A three is equal to A, A one is equal to दिया हुआ है टू, ठीक है, प्लस एन, एन यानी ए थ्री, तो तीसरा पद निकाल रहे हैं हम, तो यहाँ थ्री माइनस वन हो जाएगा, और डी डिफरेंस हमें पता नहीं है तो डी जैसा का वैसा रह जाएगा। तो A three, A three is equal to कितना है, ट्वेंटी सिक्स है, twenty six is equal to two plus three minus one two हो गया, मल्टीप्लाई डी। तो ट्वेंटी सिक्स इस टू को हम लेफ्ट हैंड साइड में ला लेंगे तो माइनस टू।